हेलो एवरिवन तो आज हम 500 कोश्चन की सिरीज में इलेक्ट्रो केमिस्ट्री चैप्टर के थेोरिटिकल कोश्चन की बात करने जा रहे हैं कि आपको जब आप यह पार्ट अच्छे से रिवाइस कर लोगे मेरे साथ तो आपके एक्जाम में आपका इलेक्ट्रो केमिस्ट्री का कोई भी थेोरिटिकल कोश्चन जाए वो छूटेगा नहीं बेल्कुर हन्डेट परसें शूरिटी के साथ में आपको बता रही हूं कि यह कोश्चन साब तयार करिए आपको जरूर मिलनेगा इस टाइप का कोश्चन ठीक है तो चली अभी बात करते हैं उससे बहले बता दूँ आपको कि अनक याडमी जह है वह रिवीजन बैच स्टार्ट कर और बहुत अच्छे अच्छे आपको अधुकेटर सीनियर अधुकेटर रहे हूं वहाँ पर आपको गाइड करेंगे तो इस नए बैचस को जोइन करिए और रिवीजन स्टार्ट करिए अपने अनुल एक्जाम का और बच्चों आपने आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के बा कनेक्शन बना रहता है बच्चे के साल वीकली आपको स्टॉडी प्लानर मिलेगा वहां पर और उसी के एकॉर्डिंग जो है वह आप प्लान करेंगे अपनी स्टॉडी को और वीकली आपको चेक आउट भी किया जाएगा कि आपका कहां पर डाउट्स हैं कितनी प्रॉब्ल शिप मिलेगी टीचर गाइडन्स मिलेगी और जिसकी हैसे आप अपनी सारे डाउट्स अपने स्टॉडी को स्मूथली चला सकते हों और बाकी प्लस के सारे फीचर्स तो रहेंगे रहेंगे लेकिन एक पेरेंट्स के साथ जो कनेक्शन है वह बहुत बांड जा है वह बहुत आप जरूर लीजिये यह 6-7-8 क्लासे के अलगलग चार्जे जैं आइकानी सबस्क्रिप्षन के डियुरेशन के वाइस और यह नेक्स आप देख रहे हो 9-12 तक के चार्जेस का डिस्क्रिप्षन है पूरा डिटेल में कितने टाइम का आपको लेना है आप उतने टाइम का स सट लेना चाहिए क्योंकि जो डिसकाउंट आपको एक बार मिलेगा वो दूसरी बार यदि आप कंटिन्यू करते तो उसमें डिसकाउंट नहीं मिलता तो आप एक साथ ज्यादा टाइम का लेते हो तो ज्यादा डिसकाउंट्स ज्यादा चार्जेज रहते हैं प्लस इसके नाम सही है रेफ्रेल कोड डिसल क्लासेस कैपिटल लेटर्स में तो आप यदि यह डाल देते हो तो आपको एक्स्ट्रा टैन परसेंट का डिसकाउंट भी और मिलेगा ठीक है तो आईकॉनिक सब्स्क्रिप्शन लीजिए आप और रिवीजन बैच का हिस्सा बनिए जल्द आपने उसमें देखा होगा कि सेल कॉंस्टेंट मोलर कंड़क्टिविटी लिमिटिंग मोलर कंड़क्टिविटी इस टाइप का बीच में पार्ट है जो कंड़क्टिविटी से डील हो रहा है तो आप इसकी डेफिनेशन और उसे कंड़क्टिविटी का क्या रिलेशन है मो डिबाइक वेशन आती है जिसमें तो पहला कोशन हमारा जो इंपॉर्टेंट मेरा जो कह मानना है कि एक कोशन आपको यहां से एक इंपॉर्डेंट कोशन मिलने वाला है कि सेल कॉंस्टेंट और डिफरेंट जो अच्छे से त्यार करिए और प्लस अच्छे से कैसे रिलेटेंट तो आप इसका फॉर्मले के साथ-सका को कि माल डा 2017 करने जाते हैं पको यह अपको एक सब्सक्राइब भी करना होगा वहां पर ठीक है तो एक कोश्चन तो आपका वहां से बहुत इंपॉर्टेंट बनने वाला है कोश्चन लिए लिमिटिंग मोलर कंड़क्टिविटी और डिफरेंट वहां के जो रिलेशन्स हैं उनको अच्छे से याद करिएगा दूसरा कोश्चन है कि दूसरा पैटर्न का कोश्चन जो इलेक्टो केमिस्ट्री से बहुत बार पूछा गया है और पूछा जा सकता है इस साल भी कि यह हाफ सेल रियक्शन दी गई है और इसका इलेक्टोड पोटेंशल भी साथ साल मैंशन किया है दूसरी हाफ सेल रियक्श से पूरे सेल का स्टेंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशल करना है कि यहां पर रियक्शन जहां वो फीजिबल है या नहीं दोनों के बीच में तो यह यह भी बहुत इंपॉर्टन पार्ट है इसका पैटर्न कोशन का चेंज भी हो सकता है कोशन दिखाऊंगी तो इसमें हाफ सेल से ओवर रॉल रियक्शन भी आ सकती है कि आपको आजी सेल की रियक्शन दीए और आपको ओवरॉल रियक्शन मनानी हो दो पाटर्न्स है यहां पर आप यहां देख रहे हो MnO4- जो है वो यहां माइग्नेज्ड है वो यहां पर आप निकालके भी कर सकते हो इसे कि Mn O4- की जो oxidation state है यहां पर plus 7 है और राइट से जाकर यह Mn plus 2 charge में change हो रहा है there is decrease in the oxidation number and 10 जो है that is having the plus 2 charge and on the right side it is having plus 4 charge that means इसका oxidation हुआ है और oxidation जो cell reaction है वो anode पर हैती है and cathode की reaction होती है reduction की तो magnet ions का reduction हो रहा है और plus 2 ions का oxidation हो रहा है तो हम इसके electro potential को as an anode मानेंगे और यह electro potential आप cathode की तरह use करेंगे and दोनों के लिए हम formula place करते हैं E cathode minus E anode value इस value मेंसे हम 0.15 जो value है उसे minus कर देंगे अब यदि यह value positive आती है तो that means product आपको मिलेंगे और reaction जो वो feasible है reaction होगी और आपको definitely product मिलने वाला है और यदि यह by chance अभी जैसे यहाँ पर minus करने पर आपको positive मिलेगी अब यदि यह by chance किसी reaction में कहीं और किसी question में value minus आजए तो that means आपको product नहीं मिलने वाले आप कितने भी efforts लालो वहाँ पर reaction नहीं होगी और result नहीं आएगा उस reaction में क्योंकि reaction हो ही नहीं है प्रोडक्स आएंगे ही नहीं तो in that case the reaction is not feasible तो एक यहां यह method का question प्रेटर जरूर practice में रखना की feasibility of the reaction आपको पता होना चाहिए कि आप कैसे निकालते हो उसके लिए हम formula निक रखते हैं यह cathode minus e no next coming to the part of the colorless law जो आप जानते हो कि weak electrolytes के लिए बहुत applicable है हाला कि वो strong electrolyte के लिए निकाला गया था उनने शुरू किया था महां से लेकिन application जो है वो weak electrolyte पर बहुत important इसकी apply होती है तो colorless law independent migration of ions आपको law बताना है कि जो limiting molar conductivity है वो cation और anions के limiting molar conductivity का sum होती है and why does the conductivity of solution decreases with dilution जब भी हम dilution करते हैं तो conductivity I am not saying the molar conductivity मैं carry simple conductivity जो है वो एक cell की decrease क्यों हो जाती है जब हम dilution करते हैं डालिशन का मतलब ज्यादा solvent डालना water ज्यादा डालके हमने उसके number of ions को per unit volume में कम कर दिया हमने concentration ज्यादा बढ़ाने है तो बढ़ाते हैं तो इस number of ions बढ़ रहें per litre but in case जब हम volume of solvent बढ़ाते हैं तो having the same solute तो number of ions यहां वो पर लीटर जहां वो धीरे धीरे कम होते चले जाते हैं जब number of ions कम होंगे जो की responsible है conductivity के लिए तो conductivity भी क्या हो जाएगी cell की decrease हो जाएगी तो this is the reason कि wire dilution decreases the conductivity of solution but not in case of molar conductivity next question हमारा molar conductivity से ही जुड़ा हुआ है कि conductivity define करिए and molar conductivity क्या होती है एक electrolyte की solution में तो simple conductivity भी तो आप कुछ भी consultation ले रहे हो कितना भी area of cross section है cell का lens कितनी है वो हम नहीं ध्यान रखेंगे स्टेंडराइस नहीं करेंगे लेकिन यदि उसकी concentration solution की one molar हो जाएगी स्टेंडराइस रखेंगे one molar then जो conductivity हमें मिलेगी that is called the molar conductivity अब आपको इसको चेंज जो डिस्क वैरियेशन है यह जो conductivity में changes आते हैं चेंज इन temperature के साथ इसे relate करके आपको इसे explain करना तो यह question आपका लगबग दो या तीन नंबर का question एक तरह से है two marks का और उसे लेकर three marks में आ सकता है और तो आप इसकी उसकी according तयार करके जाहिए तो conductivity पार्ट से मैंने आपको दो तरह की questions यहां पर मैं आपको प्रेस्क्राइब कर रहे हूं एक तो concentration से relation करके variation और एक temperature से relate करके उसका variation आपको explain करना नेक्स question पर आते हैं यह reaction दी गई है है cathode और रेनोड की silver ions की का silver में reduction हो रहा है और H ion का reduction कर रहे हैं वह H2 Gans की form में वन मोल के according जब हाफ मोल हो जाएगा है तो following reactions can occur at cathode during the electrolysis of aqua silver nitrogen solution using platinum electrode यदी हम silver nitrogen solution का electrolysis कर रहे हैं platinum electrode यूज करके platinum electrode यूज करने से सीधा हम एक चीज़ को cut लगा देते हैं कि electrode पर कोई reaction इसी नहीं होगी जहां पर electrode भी उसमें involved हो रहा हो तो silver ion जह हो silver metal में change हो रहे हैं और hydrogen ion जह हो hydrogen में यदी change हो तो दोनों में से electrode potential एक का 0.80 है और एक का 0.0 as you know hydrogen का तो 0 ही रहता है on the basis of their standard electrode potential which reaction is feasible at cathode and why very important question कि आपको इन दोनों को की electrode potential को compare करके यह बताना है कि इन में से कौन पहले जाकर क्या होगा cathode पर इस product की form में change होगा cathode पर होगा इसका reduction दोनों में की reduction होने वाला है आप दोनों में से race कौन जीतेगा भी जिसका और जो reduction potential की value में आपको value से compare करना पड़ेगा कि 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 reducing जो electron gain करने की मतलब reduction power किसकी ज़्यादा है electron gain करने की power किसकी ज़्यादा है यह आपको check करना पड़ेगा तो as we know जिनकी positive value hydrogen से उपर है they are more they will get more electrons more easily उनका reduction बहुत fast होगा because they are having the positive electrode potential and hydrogen का तो zero electrode potential है तो silver का reduction potential जहाँ positive होने की वज़े से उसकी ज्यादा अच्छी nature है reduce होने की जल्दी तो we will get the silver matter at the cathode क्योंकि उसकी positive electrode potential value यह शो कर रही है कि वो hydrogen से जल्दी reduce होगा ठीके तो हमें ऐसे questions में यह ध्यान रखना है कि reduction की value को देखते हुए हमें यह बताना है कि किसकी nature कैसी है जो positive values वाले होते हैं उनकी hydrogen से ज्यादा अच्छी reduction power होती है जिनकी negative values होती है तो यह compare करके हमने यहां से result निकाल लिया कि silver जहें वो बहुत easily reduce होगा और हमें cathode पर जहें वो silver मिलेगा ठीके तो इस टाइप के question के आपको practice रखनी है जरूर and coming to the again one more question related to the molar conductivity जो कि last to last year ही आया था यह वाला question weak and strong electrolyte conductivity एक तो आपको molar conductivity explain करनी है उनमें क्या differences है क्या changes आते हैं dilution करने पर and यह changes हम explain कैसे कर सकते हैं तो I think आपको याद होगा कि जो strong electrolytes हैं क्योंकि वो completely ionized हो जाते हैं solution में आते ही तो उनके ओपर dilution का ज्यादा effect नहीं आता है उनका graph जो straight line में आता है increasing order में लेकिन एक straight line में आता है और महां से हम graph से उनकी limiting molar conductivity भी निकाल देते हैं लेकिन weak electrolyte के case में क्योंकि उनके number of ions जो solution में है वो कम बनते हैं और degree of dissociation जैसे जैसे हम volume बढ़ाएंगे solvent का वैसे जैसे उनका alpha की value भी increase होगी लेकिन वो पूरी one नहीं हो पाएगी कभी भी तो ग्राफ यह वो तेजी से increase होगा लेकिन एक point पर आकर वो y-axis के parallel हो जाता है तो यह आपको graphically इसको weak and strong electrolyte को explain करना है conductivity में क्या changes आते हैं dilution या concentration change करने पर वह आपको graph की help से explain करना तो यह भी आपका question two marks का question आता है next आप सीधा-सीधा terms जरूर याद रखिएगा define करने के लिए क्योंकि वहां से formulas and define the terms भी जरूर मिलती है limiting जैसे molar conductivity है वो क्या होती है तो जब हम maximum dilution करते हैं तो हमें जो molar conductivity है वो एक limit point पर आकर वो stop हो जाती है और यदि हम उसे extra bullet करें graph को तो वह graph जहां भी कट होगा वह हमें maximum molar conductivity मिलेगी maximum dilution rate and that is called the limiting molar conductivity और फेराडे इसके दो लॉज हैं जिसमें फर्स्ट राडे का application हमारे नुमारीकली भी बहुत important है तो उस उन दोनों लॉज को theoretically याद रखिएगा अच्छे से एक reasoning question में आपको 11 बेस पार्ट से लेना चाहूंगी कि जो electrolytic आपकी electrochemicals जो series है उसके उपर based इस टाइप की questions आ जाते हैं कई बद कि आप reduction potential वगेरा आपको दिया हो जैसे अभी पीछे भी हमने question में discuss किया था तो reduction potential की values यहां दीए होंगी जो मैंने अभी लिखी नहीं है तो क्या आप copper sulphate solution को zinc pot में रख सकते हैं store करके रख सकते हैं या इस type का reasoning question solution भी दिमाग में रखेगा जो कि ज्यादा तो वैसे आपका 11 का टच हो रहा है यह पार लेकिन सम्हाव salt bridge है SHE है या आपको एक बार revise करना चाहिए 11 के पार को तो copper sulphate solution को क्या हम zinc pot में store कर सकते हैं क्या येस बताइए आप सोचिए बताइए मुझे answer इसका comment box में कि क्या आप copper sulphate solution को zinc में container में रख पाएंगे और यदि नहीं रख पाएंगे तो उसका reason क्या या देखिए सोचिए और मुझे comment box में जरूर बताना इसका answer देखते हैं कि आप यह search कर पाते हो कि नहीं ठीक है तो आप इस आप की questions आप को मैंने theoretically इसमें electrochemistry में बता दिये कि किस तरह की questions आ सकते हैं अभी जो sample paper हमने discuss किया था analysis किया था उसमें आपने देखा होगा कि electrochemistry में तो अभी आप मैंने सारे questions जो अभी निये हैं वो two marks के अकॉर्डिंगी लिया है तो इनी को ही हम one marks में भी change कर सकते हैं या mcq वगेरे में भी आ सकता है कोई question तो आप यदि one marks and two marks के question की practice रखेंगे तो आपका किसी type का भी question जाओ आपके हाद से बिल्कुल भी नहीं निकलेगा मेरे इस आप से आप objective questions अच्छे से नहीं निकलेगा chemistry में I am 100% sure about that ठीक है तो फिर अब हम next video में बात करेंगे आगे चलेंगे chemical kinetics पर तिल देन आप electro chemistry को अच्छे से prepare करिए और जब कोई भी problem है आपको theoretically या अनिमारिकली तो आप बता सकते हैं telegram group join करिए DSL classes का और Instagram पर हमें follow करिए वहां से आपको proper guidance मिलती रहेगी और आपको बताते रहेंगे हम time time हमारा क्या schedule है वैसे next schedule में हम chemical kinetics के important questions को important section को discuss करने जा रहे हैं तो मिलते हैं next video में till then bye और ध्यान रखिए अपने parents का अपने family का अच्छे से ध्यान रखिए और अपना ध्यान रखिए और अच्छे से तेयारी करिए board class की board प्रिपेर पेपर की आने ही वाले प्रिवोर्स भी आने वाले हैं time बहुत short रहे गया तो जल्दी जल्दी मिलेंगे till then bye